तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? फाइनली आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ा गुड न्यूज़ निकल के आया है। ध्यान रहे मैंने न्यूज़ कहा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप एक Redmi Note 7 या फिर Redmi Note 7S device के यूज़र हो तो आप लोगों के लिए फाइनली एक बहुत ही बड़ा गुड न्यूज़ है। आप लोग बहुत दिनों से ये इंतज़ार कर रहे थे ये दोनों डिवाइस के MIUI 12 के स्टेबल वर्जन के अपडेट के लिए। तो फाइनली आप लोगों का इंतज़ार ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो चुका है, क्योंकि दोस्तों जस्ट अभी अभी Xiaomi के तरफ से ये दोनों डिवाइस के लिए MIUI 12 के स्टेबल वर्जन के अपडेट को रोल आउट किया जा चुका है। तो ऐसे में अगर आपके पास ये दो डिवाइस है तो आप लोगों के लिए ये एक बहुत ही बड़ा गुड न्यूज़ है। लेकिन रुकिए, ये अपडेट कौन से वर्जन में आया है? तो बेसिकली दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते ही हो, सबसे पहले किसी भी डिवाइसेस के लिए अपडेट चीन में ही रोल आउट हुआ है, होता है, तो ये अपडेट भी चीन में ही रोल आउट हुआ है। तो ऐसे में अब सवाल ये आता है कि ये अपडेट हमें इंडिया में या फिर ग्लोबली कब देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ग्लोबली के बारे में तो मुझे मालूम नहीं है, उम्मीद किया जा सकता है आने वाले टाइम में आ जाएगा। लेकिन अगर बात करें इंडियन वेरिएंट डिवाइस के अपडेट के बारे में तो अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर दोस्तों अभी तक इस डिवाइस के लिए इंडिया में MIUI 12 के पायलट टेस्टर्स को भी अपडेट नहीं मिला है। That's mean कि इंडिया में ये सभी डिवाइसेस के अपडेट के टेस्टिंग को ही स्टार्ट नहीं किया गया है। तो ऐसे में दोस्तों मुझे ये मालूम नहीं है कि Xiaomi India के तरफ से ऐसा क्यों किया जा रहा है, जबकि चीन में एंड ग्लोबली ये अपडेट रेगुलर बेस में तो रोल आउट हो रहा है। खैर जो भी हो दोस्तों, इस टाइम पे यही इन्फॉर्मेशन है। इसके अलावा इसके डाउनलोड लिंक वगैरह भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप अगर चाहो तो इस अपडेट को डाउनलोड करके TWRP या फिर कस्टम रिकवरी के मदद से भी इंस्टॉल कर सकते हो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही।